জয় হিন্দ বন্ধুরা, আশা করি আপনারা ভালো আছেন। আমি আপনাদের বন্ধু एक सोल्जर फिरदौस मंडल। आप लोग हाजिर हो PRE DEFENCE ACADEMY में। दोस्तों बहुत ही बढ़िया एक क्वेश्चन आया है और ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। जो बंदा डिफेंस का काम करेगा उसके अंदर पहले जानना जरूरी है क्या है डिफेंस, क्या है पैरामिलिट्री फोर्स। तो कोई एक बंदा मुझे पूछा है, sir paramilitary force versus force के बारे में आप बताओ, मतलब डिफेंस के बारे में बताओ। डिफेंस का मतलब तीन फोर्स को हम लोग बोलते हैं जिसके अंदर आता है इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स। ये है डिफेंस। और पैरामिलिट्री फोर्स मतलब आधा मिलिट्री जिसको कहता है वो है BSF, CISF, CRPF, SSB, ITBP, Assam rifle, NIA, SSF, RPF और दिल्ली पुलिस। ये होते हैं पैरामिलिट्री फोर्स। बट इस टाइम इस फोर्स को बोलते हैं सेंट्रल आर्म्स पुलिस फोर्स। अभी और कोई इसको पैरामिलिट्री फोर्स नहीं कहता। तो इसको डिफरेंट जानने के लिए फर्स्ट आपको शुरू से मैं शुरुआत करता हूँ। कोई भी पैरामिलिट्री फोर्स में जब कोई बंदा रिक्रूट होता है उस टाइम उसका उम्र होता है ओनली 17.5 इयर्स, मतलब 17 बछर 6 महीना। पर पैरामिलिट्री फोर्स में सेंट्रल आर्म्स पुलिस फोर्स में जाने के लिए उम्र चाहिए एक सौ सॉरी उम्र चाहिए अठारह साल, अठारह ईयर। आपको दूसरा जो है हाइट के बारे में बोला बताएंगे। हाइट में पैरामिलिट्री फोर्स में चाहिए 170 सेंटीमीटर और मिलिट्री में एक सौ उनसत्तर सेंटीमीटर। डिफरेंट चेस्ट भी है पैरामिलिट्री फोर्स में 100 टोटल नॉर्मली 80 सेंटीमीटर और स्पेन करना पड़ता है 5 सेंटीमीटर। उस टाइम आपको इंडियन आर्मी में 77 सेंटीमीटर होता है नॉर्मल चेस्ट, 5 सेंटीमीटर आपको स्पेन करना है। दोनों का रनिंग डिफरेंट है।
दोनों का डिफरेंट जैसे
जैसे जो आर्मी का रनिंग होता है वो होता है 1600 मीटर, मतलब रनिंग चाहिए।
रनिंग चाहिए।
और दूसरी बात है आपके जो पैरामिलिट्री फोर्स है उसका जो रनिंग होता है जीडी के लिए 5 किलोमीटर, मतलब कितने टाइम आप स्टेबल पकड़ के चल सकते हो।
दूसरी बात है आपके पकड़ के चल सकते ड्यूटी
ड्यूटी आपको आवर भी डिफरेंट होता है।
डिफरेंट
जैसे मेरा अगले जो वीडियो था उसमें बोला था जो पैरामिलिट्री फोर्स का ड्यूटी थोड़ा ज़्यादा होता है और मिलिट्री का, दोनों का ही 24 घंटा है, पर मिलिट्री का लगभग 6 घंटा के अंतर ही ड्यूटी होता है।
बोला मिलिट्री चौबीस मिलिट्री
और जो टाइम पीरियड इसका ड्यूटी टाइम है, ड्यूटी टाइम नहीं सॉरी, इसका जो सर्विस टाइम है इसमें भी डिफरेंस है।
होता है। टाइम नहीं
जैसे पैरामिलिट्री फोर्स कोई भी बंदा आएगा ये फोर्स के अंदर उसको 20 साल सर्विस करना ही पड़ेगा, उसके बाद उसको पूरा बेनिफिट मिलेगा।
आएगा अंदर
10 साल बाद वो जा सकते हैं, कोई भी उसको बेनिफिट नहीं मिलेगा, पर 20 साल वो करेगा तो उसका फुल बेनिफिट मिलेगा। और जो मिलिट्री है उसमें 15 साल उसको ड्यूटी करने के बाद वो अप्लाई कर सकते हैं घर आने के लिए, और उस टाइम उसको पेंशन मिलता है। हाँ, पेंशन, पेंशन तो पैरामिलिट्री में नहीं मिलता यार, तो मिलिट्री में मिलता है। पैरामिलिट्री में जो नया स्कीम आया है उसके अनुযাयी एक साथ उसको पैसा मिल जाएगा। जो मिलिट्री फोर्स है ये आता है राष्ट्रपति के अधीन में, और वो राजपूत इसलिए हम लोग कहता है। पर जो पैरामिलिट्री फोर्स आता है ये M H A home minister के अंडर में आता है, ये भी डिफरेंस है। सैलरी लगभग ही सेम है, तब भी मिलिट्री का थोड़ा ज़्यादा है, पैरामिलिट्री का थोड़ा कम है। जो सुविधा है लगभग ही सेम है, तब भी मैं बोलूँगा जो आर्मी है, जो मिलिट्री फोर्स है, आर्मी नेवी एयरफोर्स, उस लोगों का थोड़ा सा सुविधा अच्छा मिलता है और गवर्नमेंट सुविधा लगभग सेम ही है। पर मैं खाने के ऊपर दोनों का मैं पैरामिलिट्री को ज़्यादा पॉइंट दूंगा, क्योंकि पैरामिलिट्री का खाना अच्छा है, मिलिट्री का खाना इतना बढ़िया नहीं है। तो ये डिफरेंट प्लेस के ऊपर डिफरेंट होता है, क्यों अच्छा है इसके ऊपर भी रीज़न है, क्योंकि पैरामिलिट्री का जो खाने का टाका टोटल सोल्जर को दिया जाता है और वो टाका उठा के, पैसा उठा के वो अपना जो मेजर होता है, अपना कंपनी के अंदर, अपना जो कंपनी के अंदर बंदा होता है, सबको सप्ताह में एक दिन नहीं तो आपको महीना में एक दिन मीटिंग होता है, क्या खाना मेनू होगा वो ठीक होता है। जब भी तब भी ये टोटल जो सेंट्रली मीटिंग होता है वो सीओ साहब जैसे बोलेगा ऐसे ही होगा। इसलिए खुद का पैसा से खुद का खाना खरीद के खा रहे, इसलिए इसका खाना अच्छा होता है। आर्मी में क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल इसको ड्यूटी कहाँ कहाँ है इसके ऊपर भी डिपेंड करता है, वो भी दोनों का ही सेम है। पर आर्मी में ऑफिसर लोग खाना देता है, इस पर कोई पैसा गवर्नमेंट सोल्जर के अकाउंट में नहीं देता, इसलिए खाना थोड़ा सा दिक्कत होता है। ऐसे सुनने को मिला है, मेरा कोई सही इंफॉर्मेशन नहीं है, मतलब सुना है, मैं खुद देखा नहीं हूँ, क्योंकि किसी को ब्लेम देना तो सही नहीं है ना, वो भी हमारा देश का सबसे बड़ा सेना है। तो तब भी और एक चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, हमारा जो पैरामिलिट्री फोर्स है इसका अभी भी शहीद का दरवाज़ा नहीं मिला।
जो बंदा युद्ध में शहीद होता है उसका शहीद का दरवाज़ा नहीं हुआ, अभी भी बोलता है कैजुअलिटी हुआ है। ये सबसे मतलब खतरनाक जो दिल में चुकता है। और मिलिट्री को कोई भी बंदा कोई इंसिडेंट हो के उसको उस गुजर जाएगा तो उसको शहीद कहलाता है। ये एकदम बेसिक डिफरेंट है भाई। तो दोस्तों आपको कैसा लगा और क्या होना चाहिए आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा। ये वाला वीडियो ज़रूर कमेंट कीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा। बढ़िया रहो। जय हिंद, जय भारत।